आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बात करना चाहते हैं कि आखिर ये हिंदी संपादकीय विश्लेषण ही क्यों, हिंदी संपादकीय विश्लेषण की ज़रूरत क्यों पड़ी है ना। तो इसके लिए मैं आप लोगों को एक बात स्पष्ट तौर पे बताना चाहूँगा कि जो दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण है, एक तो पहली बात कि इसमें जितने भी एडिटोरियल और आर्टिकल डिस्कस किए जाते हैं, वो एडिटोरियल और डिस्कस जो आर्टिकल होते हैं वो पहली बात तो कोई भी मतलब कि सब एक्सपर्ट के आर्टिकल होते हैं, है ना। तो उससे आपको एक नए डायमेंशन मिलते हैं। और दूसरी बात कि जो करंट में जितनी भी गतिविधियां चल रही हैं तो उसमें जो नए नए इनोवेटिव आइडियाज़ होते हैं, है ना, नए नए जो भी जिस प्रकार से विचार हैं, कुछ किस प्रकार से मतलब कि सजेशन है, तो ये जो होते हैं इसमें नई चीज़ ये ऐड होती है इन एडिटोरियल और आर्टिकल की, और यही हमारे लिए एग्ज़ाम में ये हमें औरों से बेहतर बनाते हैं, है ना। बट कंटेंट की तो कमी नहीं है, कंटेंट तो आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, है ना। इसके लिए बहुत सी बुकें हैं, है ना, आप कोई भी बुक उठाओ। लेकिन जो डेली ये एडिटोरियल और आर्टिकल होते हैं तो ये क्या होते हैं कि हमें जो हमारे जो प्रीवियस नॉलेज होता है उस नॉलेज को आगे बढ़ाने के लिए एक प्रकार से कह सकते हैं कि उसको वर्तमान से जोड़ने का काम करते हैं। और नए नए जो आइडियाज़ होते हैं तो उनको भी हमें साथ ही साथ नए व्यूज़ देते हैं, है ना। हमारी सोच को एक प्रकार से काफ़ी ज़्यादा व्यापक बनाते हैं, है ना। तो इसलिए जो है तो एडिटोरियल और आर्टिकल की हमें ज़रूरत पड़ती है, और इसीलिए हमें इससे जो है तो कई एक्सपर्ट्स के व्यूज़ मिल कर के हमारे तो पर्सनल कुछ विचार नहीं होते हैं कि हमारे कोई पर्सनल विचार होते हैं। जब ये तो हमारे जो विचार जो भी आते हैं वो सोसाइटी से आते हैं। जब हम कई लोगों को सुनते हैं, कई एक्सपर्ट्स के व्यूज़ जो होते हैं, तो उन्हीं का एक प्रकार से जो कंक्लूज़न होता है वो हमारे अंदर उसको भी वो हमारे व्यूज़ हो जाते हैं, है ना। तो जब हम बेहतर लोगों के एक्सपर्ट्स के जब आइडियाज़ सुनेंगे, सजेशन लेंगे, तो उससे क्या होगा कि हमारी भी एक अच्छी राय, एक हम राइट वे पे सोच पाएंगे, है ना। तो इसलिए जो है तो एडिटोरियल और आर्टिकल की ज़रूरत पड़ती है। तो इसीलिए जो है तो हम इन चीज़ों को मतलब कि ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, और एडिटोरियल और आर्टिकल इसीलिए यहाँ पास लाए जाते हैं। यहाँ पर जितने भी एडिटोरियल आर्टिकल डिस्कस किए जाते हैं उसमें से यूपीएससी के अतिरिक्त कोई भी ऐसा मतलब कि टोटल और पूरी तरह से यूपीएससी ही फोकस होता है उसमें, प्री और स्पेशल तौर पे मेंस में आपकी आंसर राइटिंग के लिए। और जो भी नए उसमें से जैसे कि आपको अपनी आंसर राइटिंग में कुछ औरों से अलग करना है तो ये हमें यहीं से मिलेंगे, है ना। और यदि हम किताबों पे सोच, एक ही किताब तो हर बंदा वही पढ़ करके मेंस देता है, तो फिर आपको कैसे औरों से ज़्यादा मतलब कि एक प्रकार से सभी को तो फिर एवरेज ही मिलेंगे ना। फिर उसी हमें एवरेज से आगे निकलने के लिए कुछ इनोवेटिव, कुछ अलग सोचने की ज़रूरत होती है, और वो अलग डायरेक्शन और नए विचार जो हो तो हमें इन्हीं आर्टिकल और एडिटोरियल से मिलते हैं, इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस होती है, है ना। अदरवाइज़ तो फिर नॉर्मल जनरल व्यक्ति तो हर व्यक्ति जानता है, और एक्सपर्ट के बीच जब जानते हैं तो हमारे कुछ विचारों में परिवर्तन आता है, जो हमारी संकीर्ण सोच होती है उसकी भी एक प्रकार से वो भी उसका दायरा भी विस्तृत होता है। इसलिए एडिटोरियल और आर्टिकल जो है तो इनकी यही इंपॉर्टेंस है, और यही जो है तो हमारे एनालिसिस में काफ़ी इनोवेटिव, क्योंकि यूपीएससी के जितने भी क्वेश्चन होते हैं एक तो उसमें आपके व्यूज़ मांगते हैं, है ना, और आपसे सजेशन मांगी जाती है। वर्तमान समय की जो चुनौतियां हैं, समस्याएं हैं, उससे रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर वो पूछी जाती है। अब वो आप कहाँ से लाओगे, तो आपकी जो मेंटल, आपके जो विचार हैं वो डेवलप कैसे होंगे, एक्सपर्ट्स के व्यूज़ को जानने पे, उनके विचारों को समझने पे, सुनने पे, तब जाकर के आपको उनके अपनी आपकी सेल्फ की एक प्रकार से आपका डिसीज़न होगा, है ना, आपकी राय तब डेवलप होगी। तो ये जो है तो आर्टिकल और एडिटोरियल इन्हीं चीज़ों के लिए हेल्पफुल होते हैं और यही जो है तो हमारे मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा हमें औरों से आगे एक प्रकार से बहुत आगे निकाल देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है और इनको बहुत ज़्यादा मतलब कि इसीलिए ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है। और मेंस में जो है तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं इनके, बल्कि जो है तो इनकी जैसे कि जो भी सजेशन होते हैं तो इनको राइट डाउन करते जाना चाहिए और उस टॉपिक पे जो है तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस उसमें इसीलिए जो है तो हमें ऐड करते रहना चाहिए, है ना। तो इसीलिए जो है तो एडिटोरियल और आर्टिकल यहाँ पास होता है। और यहाँ पर जितने भी एडिटोरियल आर्टिकल हैं, आप यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी यदि इनरिलेवेंट लगे तो आप निश्चित तौर पे मुझे क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। इसमें ऐसा कोई भी एडिटोरियल और आर्टिकल नहीं दिया जाता, बल्कि यहाँ पर एक प्रकार से पहले एनालिसिस होता है, काफ़ी ज़्यादा उसको अच्छे तरीके से एक्सपर्टों द्वारा उसमें देखा जाता है कौन से आर्टिकल काफ़ी मतलब कि यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट हो गए, तभी यहाँ पर जाकर के डिस्कस किए जाते हैं, है ना। तो आप इस चीज़ से तो बिल्कुल बेफिक्र रहो कि ये मतलब कि यूपीएससी से इतर इसमें आर्टिकल डिस्कस किए जाते हैं, वो पूरी तरह से यूपीएससी ओरिएंटेड ही होते हैं और इसकी जो जितने भी चीज़ें हैं तो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल। तो इस चीज़ का आप लोग फ़ायदा उठाएं और ख़ासतौर पे भाषा की सहजता के दृष्टिकोण से भी हिंदी ज़्यादा हेल्पफुल हो, क्योंकि आजकल एडिटोरियल आर्टिकल तो जैसे कि द हिंदू के आपको इंग्लिश फॉर्मेट बहुत से मिल जाएंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है ना। लेकिन जो भाषा होती है हिंदी माध्यम के दृष्टिकोण से बात की जाए कि भाषा की जो सहजता होती है, कीवर्ड होती है, जो टर्मिनोलॉजी होती है, जो हम तकनीकी शब्द जिसको बोला जाता है, वो आप जब तक हिंदी को नहीं पढ़ोगे तो आप वहाँ पास यदि आपकी भाषा हिंदी है तो आप इंग्लिश की वहाँ यूज करोगे तो निश्चित तौर पर उसके नकारात्मक मार्क्स होते हैं, उसमें आपके नंबर कटते हैं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पे, तो उसका खामियाजा निश्चित तौर पे भुगतना पड़ता है। इसलिए जो है तो ये हमारे एक प्रकार से भाषा के सहजता के दृष्टिकोण से भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं और नए इनोवेटिव आइडियाज़ भी यहाँ पास हमें देखने को मिलते हैं, इसलिए इन चीज़ों की इंपॉर्टेंस है ना। अब हम चलते हैं अपने आर्टिकल की तरफ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन आर्टिकल, जिसमें से पहला आर्टिकल होगा ग्लेशियर का पिघलना खतरनाक है, यानी ये ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है। अभी हाल ही में जो आर्कटिक में बर्फ़ बहुत मतलब कि बहुत बड़ा टुकड़ा बर्फ़ का पिघल भी गया है, तो साथ ही साथ जो ग्लोबल वार्मिंग की चुनौतियाँ हैं तो उससे रिलेटेड ये आर्टिकल डिस्कस करता है, तो इसको हम लोग देखेंगे। वहीं अपना नेक्स्ट आर्टिकल जो है तो ये जो है तो बिहार में जो बाढ़ आई है तो वहाँ पर जो है तो जिस प्रकार से कुछ शासन की जो लचरता देखने को मिली, हम पास कुछ जो है तो उससे रिलेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव फॉल्ट जिसको कहा जा सकता है, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल कुछ थोड़ा क्रिटिसाइज़ करता है वहाँ पर, तो निश्चित तौर पे इसे हम लोग देखेंगे। और एक नेक्स्ट आर्टिकल अपना है इकोनॉमिक्स रिलेटेड, ये है कि सुस्ती दूर करने के सही कदम। यहाँ पास कुछ यहाँ पास राइटर ने कुछ अपने इनोवेटिव आइडियाज़ दिए हैं जो कॉर्पोरेट टैक्स से रिलेटेड है, तो उससे हम मतलब कि उसको भी डिस्कस करेंगे। हम चलते हैं अपने आर्टिकल की तरफ। तो पहला आर्टिकल है कि वोट सरकार को दीजिए पर संकट में कोसे प्रकृति को, है ना। तो जैसे कि अभी वहाँ पास बिहार की बात की जाए तो वहाँ पास जो है तो पटना में बहुत ज़्यादा जल जमाव की स्थिति सी निर्मित हो गई थी और निश्चित तौर पे वहाँ मतलब कि इतना ज़्यादा मतलब कि पूरा बिहार ही डूब गया था। तो वहाँ जो है तो जल जमाव के कारण निश्चित तौर पे बहुत सी बीमारियाँ, डेंगू और एक प्रकार से महामारी की स्थिति तो निश्चित तौर पे वहाँ पास निर्मित हो ही रही है, है ना। तो अब इसी तौर पे यहाँ पर जैसे कि अब कुछ सरकार पे भी सवाल खड़े होने लगे हैं, तो वहाँ पर जो है तो सरकार जो है तो उसके भी कुछ उसने एक प्रत्युत्तर के तौर पे उसने अपने प्रकार से अपने डिफेंस के हिसाब से जो है तो उसके भी अब उसने भी अपने आर्गूमेंट दिया कि जैसे ये एक नेचुरल डिज़ास्टर है ना, नेचुरल डिज़ास्टर है, पहला तो उनका ये कहना है। दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि जो यहाँ पास मतलब पटना की भौगोलिक स्थिति भी कुछ इसके लिए ज़िम्मेदार है, है ना। और तीसरी बात वहाँ पास ये भी कही गई कि इसी तरह के मतलब कि जो अपने ज़िम्मेदारी है तो उसको स्वीकार मतलब कि अपने कर्तव्यों को जो अपनी गलती है तो उसको स्वीकार करने के बजाय जो है तो एक प्रकार से आरोप प्रत्यारोप का दौर सा चल गया है कि वहाँ पास से दिल्ली और मुंबई से कंपैरिजन करके कि उनसे इस तरह के नहीं पूछे, तो इस प्रकार के मतलब वहाँ की सरकार डिफेंसिव मोड पे दिख रही है ना। तो यहाँ पास कुछ सवाल भी खड़े होते हैं कि जैसे एक बहुत ही ज़्यादा मतलब कि बड़ा फॉल्ट वहाँ पास ये देखने को मिला कि जिस प्रकार से वहाँ पास पूरा इतना ज़्यादा पानी, जबकि जो पटना है तो बिहार का राजधानी क्षेत्र ही है, तो वहाँ पास की स्थिति इस तरह से हो सकती है तो निश्चित तौर पे पूरा जो बाकी बिहार का क्षेत्र है तो उसकी स्थिति तो और भी ज़्यादा दयनीय स्थिति हो जाएगी, है ना। क्योंकि जहाँ पास एक प्रकार राजधानी क्षेत्र में प्रशासन जितना ज़्यादा चुस्त दुरुस्त होना चाहिए तो उसके हिसाब से यदि वहाँ इस प्रकार की समस्या इतनी लचरता देखने को मिलती है तो निश्चित तौर पे और क्षेत्र को तो कुछ मतलब कि निश्चित तौर पे वहाँ भी सवाल खड़ा ही होता है। तो यहाँ पास राइटर ने जैसे कि कुछ चीज़ों को मतलब कि काफ़ी बेहतर इसको माना भी जा सकता है कि वाकई में ये गलती तो निश्चित तौर पे है। वहाँ पास ये भी देखने को मिला कि जैसे कि जो पटना के ड्रेनेज सिस्टम का उसका पूरा वहाँ पास मैप ही नहीं है, ये कि बहुत ही बड़ी इसको मिस्टेक, हिमालयन ब्लंडर मिस्टेक कहा जा सकता है कि ये वहाँ पास ड्रेनेज का नक्शा ही नहीं था, ना तो नगर निगम के पास था, ना ही राज्य सरकार के शहरी विकास के पास था, ठीक है। तो यहाँ पास मतलब कि यदि ड्रेनेज का नक्शा ही नहीं है तो आप वहाँ पास से किस प्रकार से वहाँ पास आप कैसे इंतज़ाम कर सकते हो, है ना। किस प्रकार से जैसे कि वहाँ पर जल भराव की स्थिति हो गई है तो वहाँ पास पूरा मतलब कि उसका मेंटेनेंस वगैरह ड्रेनेज सिस्टम को किस प्रकार से वहाँ पास एक प्रकार से सफाई साफ कैसे पॉसिबल हो पाएगा यदि आपके पास मैप ही नहीं तो। और सवाल ये भी खड़ा होता है कि वहाँ पास जो है तो इस तरह की मतलब कि 15 साल से कंटिन्यू वो जो ड्रेनेज वगैरह उसकी सफाई भी हो रही है, उसके लिए निश्चित तौर पे जो है तो यदि सफाई हो रही है तो वहाँ पास कर्मचारी भी कुछ काम ही कर रहे होंगे, तो वो भी पेमेंट ले ही रहे हैं सरकार की तरफ से, है ना। तो ये मतलब कि काम हो रहा था कि किस आधार पर फिर ड्रेनेज की सफाई हो रही थी जब उसका मैप ही नहीं है, तो ये भी सवाल खड़ा ही होता है निश्चित तौर पर, है ना। और ये एक तो मैप नहीं, पहला है वहाँ पास एक ये फॉल्ट, दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव फॉल्ट ये यहाँ पास है कि जैसे कि तेज़ी से जैसे जो वहाँ पास जल निकासी के लिए जो मतलब कि काम के लिए जो पंप हाउस थे, ठीक है, तो कंकड़बाग पंप हाउस, तो वहाँ पास जो तो ये देखने को मिला कि वो चले ही नहीं, है ना। वहाँ पास जो है तो 39 पंप जो पंप काम करने वाले थे वो चले ही नहीं। उसके पीछे ये रीज़न दिया गया कि ट्रांसफार्मर जो है तो महीनों से ख़राब था, है ना। तो ये भी एक प्रकार से कितना ज़्यादा मतलब कि एक प्रकार से प्रशासनिक तंत्र की कितनी ज़्यादा लचरता इसको कहा जा सकता है, है ना। तो निश्चित तौर पे इसके लिए जिम्मेदार भी ठहराया गया कि मौसम विभाग पर भी आरोप लगाया गया कि बारिश का इसके लिए मतलब उसने सही पूर्वानुमान नहीं किया, इसलिए इस प्रकार की भयावह स्थिति देखने को मिली है। तो क्या यदि बारिश का सही पूर्वानुमान होता तो क्या ये चीज़ें फिर भी पॉसिबल होती क्या? क्या वहाँ पास मैप मिल जाता है? इस तरह के सवाल भी खड़े किए हैं कि क्या फिर ये जो है तो पंप हाउस क्या काम करने लगते? ये तो निश्चित तौर पे आपकी गलती है ना कि मैप जो है तो आपके पहले से आपने मतलब कि उसको नहीं बनाया था, है ना। और ये जो पंप वगैरह तो इसको आपको पहले से मेंटेन करके रखना चाहिए था, है ना। चाहे बारिश हो या ना हो, ये तो आपको पहले से इस चीज़ के बारे में तो अलर्ट होना चाहिए था ना। क्योंकि आजकल जितने भी हम ये डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहले तो इन चीज़ों पर यही फोकस किया जाता है कि हम एक तो पहले बात की डिजास्टर के पहले हम क्या प्रिकॉशन बरतनी चाहिए, है ना, इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। उसके बाद बाय the way disaster हो भी जाती है तो उसके बाद के क्या हमारी रेस्क्यू वगैरह होने चाहिए, तो इस पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। वो एक प्रकार से पूरे तरह से अवसंरचनात्मक तरीके से चुस्त दुरुस्त होना चाहिए। तो उसमें ये चीज़ तो उसके एक प्रकार से डिजास्टर मैनेजमेंट के मेन फैक्टर ही होते हैं। और ये यही यहाँ पास जो है तो एक प्रकार से ज़्यादा यहाँ पास तो इन चीज़ों का पूरी तरह से अभाव ही है, है ना। तो निश्चित तौर पे ये बहुत ही बड़ी प्रशासनिक गलती इसको कहा जा सकता है, है ना। तो इस चीज़ पे मतलब कि ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। साथ ही साथ ये तो आगे आने वाले समय में एक प्रकार से उदाहरण भी है अन्य सरकारों के लिए भी कि इस प्रकार की गलतियाँ दोबारा मतलब कि ना दोहराई जाए। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे कि सुस्ती दूर करने के सही कदम है। ये आर्टिकल जो है तो अपने मतलब कि निश्चित तौर पे जैसे कि अभी सरकार ने कॉर्पोरेट टैक्स पे कटौती की है, ठीक है, तो उस पे जो है तो ये जो इस आर्टिकल में कुछ नए डायमेंशन दिए गए हैं कि यदि कॉर्पोरेट टैक्स के बजाय यदि हम वैसे ही टैक्स को कम किया जाता, व्यक्तिगत कर को कम किया जाता, तो उसकी मतलब कि कुछ ज़्यादा सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते थे। निश्चित तौर पे देश में आर्थिक मंदी का स्थिति तो है ही, अब उसको ना तो सरकार नज़रअंदाज कर सकती है, अब उस चीज़ को एक प्रकार से महसूस भी किया जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर जैसे कि यदि बात की जाए कि अरे हमारे जो मुख्य आर्थिक सलाहकार जोशी कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम जी ने भी मतलब कहा था कि निवेश जो है तो आर्थिक विकास और उपभोग का एक प्रकार से संचालक है, प्रमुख संचालक है, ठीक है। तो यदि निवेश पूरी तरह से इसका संचालक है तो यहाँ पर जैसे कि निश्चित तौर पे इसके ये सही भी है कि जो तो निवेश यदि ज़्यादा होगा तो उससे ज़्यादा ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट मतलब कि रोज़गार ज़्यादा क्रिएट होंगे, ठीक है। और इससे क्या है कि लोगों को जब नौकरियाँ मिलेंगी तो निश्चित तौर पे लोगों की मतलब कि आय भी बढ़ेगी, है ना, उनको पैसा भी मिलेगा। और जब पैसा मिलेगा तो इससे ज़्यादा मतलब कि उनका खर्च भी बढ़ेगा, और खर्च बढ़ने से जो है तो उपभोग जब बढ़ेगा तो उपभोग से जो है तो अन्य को भी एक प्रकार से वो पैसा मतलब कि बाज़ार में फ्लो हो जाएगा, है ना, और अन्य को भी उसको मतलब कि अर्जित करने का मौका मिल जाएगा। तो इससे जो है तो एक प्रकार से खपत निर्मित हो जाएगी, है ना। तो ये क्या है कि बाज़ार में जिससे कि एक प्रकार से गतिशीलता की स्थिति बन जाएगी, और एक प्रकार से ये जो है तो पूरा आर्थिक चक्र भी गतिशील हो जाता है इस स्थिति पे, है ना। लेकिन समस्या यहाँ पर ये देखने को मिली कि जो भारत की अर्थव्यवस्था के हम संदर्भ में बात की जाए तो यहाँ पर जो है तो निवेश का स्तर ही बहुत नीचे है। निवेश बहुत एक प्रकार से ना के बराबर हो रहा है, बहुत ही कम हो रहा है, है ना। समस्या तो यहाँ पर ये देखने को मिली है। यदि हम centre for monitoring Indian economy का डाटा की बात करते हैं तो अप्रैल से जून 2019 के दौरान जो घोषित जितनी भी नई परियोजनाएँ थी तो उनमें जो है तो उनका स्तर लगभग 15 साल से भी निचले स्तर पर देखा गया है, है ना। तो निश्चित तौर पर ये एक बहुत ही ज़्यादा मतलब कि मतलब चिंता का विषय ही है, है ना। और यदि 2007-8 में बात की जाए कि 35.8% के उच्च स्तर पर पहुंचने के बाद जो है तो पिछले 4 वर्षों से निवेश और सकल घरेलू उत्पाद का जो अनुपात है वो जो है तो निवेश जीडीपी अनुपात के लगभग 28 से 29% पर एक प्रकार से स्थिर सा है। इसमें कोई ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है, है ना। जबकि 2007-8 में ये जो था तो 35.8% था, जो कि काफ़ी ज़्यादा इससे था। अब ये तो एक प्रकार से स्थिति स्थिर की स्थिति सी बनी हुई है। तो ये जो सुस्ती देखने को मिल रही है निवेश में, तो ये जो है तो आय के पहले की आय भी जो है तो पहले की तरह नहीं बढ़ रही है, है ना। यदि हम 2004 से 14 के बीच यदि पर पर्सन कैपिटल इनकम की बात करें तो इसमें जो है तो प्रत्येक वर्ष में लगभग लगभग लोगों में एक प्रकार से 2 अंकों में बढ़ोतरी देखने को मिली थी, है ना। यही यदि 2016 से 17 को छोड़कर ये बात करें, यदि हम 2016-17 में हालांकि 10.2% की वृद्धि प्रति व्यक्ति आय में हुई थी, लेकिन यदि हम इसमें से देखें कि ये पुरुषों के ग्रामीण मजदूरी के जो बढ़ने की दर है उस पर यदि प्रकाश डाला जाए तो 2008-9 और 2014-15 के बीच जो है तो ये बहुत ज़्यादा मतलब कि इसमें वृद्धि देखने को मिली थी। लेकिन 2014-15 में बात की जाए तो मजदूरी की दर में लगभग 28% की वृद्धि हुई थी। तब से जो है तो इसमें बढ़ोतरी एक प्रकार से सिंगल डिजिट पे आ गई है, मतलब कि बहुत एक प्रकार से कम हो गई है, है ना।
अभी 2018-19 में तो ये लगभग 3.8% के दर से बढ़ी है, मतलब कि बहुत ही स्लो मोशन पे ये वो हो रही है, है ना। तो ये दर जो है तो केवल निवेश की कमी से ही नहीं गिरी, इसके पीछे तो मतलब कि जैसे कि यदि हम महिला श्रमिकों की बात करते हैं तो 2008-9 और 2014-15 के बीच जो है तो ग्रामीण मजदूरी में भी काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखने को मिली थी। लेकिन जहाँ 2013-14 में लगभग 25.3% बढ़ी थी, वहीं 2018-19 के दौरान जो है तो मजदूरी दर में बढ़ोतरी भी एक ये भी बहुत ज़्यादा मतलब एक प्रकार से उसमें भी बहुत कमी देखने को मिली थी, है ना। और 2018-19 में जो मजदूरी में वृद्धि लगभग 6% के आसपास ही रही है, जो कि बहुत ही कम है, है ना। तो ये जो है तो इसके पीछे रीज़न ये है कि जो कम खाद्य मुद्रास्फीति का एक प्रकार से दूसरा पक्ष इसको माना जा सकता है। आखिर इस स्थिति से बाहर निकलने का तरीका क्या हो सकता है, इसके बारे में बात की जाए तो इसमें कोई संदेह नहीं कि निश्चित तौर पे निवेश की आवश्यकता तो है, लेकिन ये जो जैसे कि यदि हम निवेश की बात करते हैं तो कोई भी यदि बिजनेसमैन है तो निवेश कब करेगा? निवेश तब करेगा जब उसे कुछ मुनाफे की उम्मीद होगी, है ना। लेकिन समस्या ये है कि वर्तमान परिस्थिति तो ऐसी है कि डिमांड ही बिल्कुल नहीं है, उपभोक्ता की मांग ही बिल्कुल सी नहीं है, है ना, वो ही सुस्त है। तो जब मांग नहीं होगी तो निश्चित तौर पे कोई निवेशक क्यों ज़्यादा निवेश करेगा, वो भी हिचकिचाएगा निवेश करने पे, है ना। तो भारतीय कारोबारी निश्चित तौर पे अभी भी अपनी मौजूदा उत्पादन क्षमता का पूरी तरह से उपयोग भी नहीं कर पा रहे हैं, साथ ही ये भी एक कारण है, है ना। तो जैसे कि कई कारोबारी जो है तो कर्ज चुकाने की भी समस्या से जूझ रहे हैं, तो ये भी उसके लिए प्रकार से निवेश को ही हतोत्साहित कर रहा है, है ना। तो यदि निवेश को हमें प्रोत्साहित करने मतलब कि ज़्यादा मतलब कि ज़रूरी है कि निवेश को प्रोत्साहित किया जाए, लेकिन यहाँ पर इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि उपभोक्ता मांग को किस प्रकार से मतलब कि सही दिशा दी जाए। उपभोक्ता मांग को ही बढ़ाने की ज़रूरत है, है ना। क्योंकि उपभोक्ता मांग ही नहीं होगी तो निवेशक निश्चित तौर पे अपने मतलब कि प्रोडक्शन करके क्या करेगा, जब उसको कोई ख़रीदने वाला ही नहीं रहेगा, जब बाज़ार ही नहीं रहेगा तो फिर किसी भी मतलब गुड्स की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी ना, है ना। तो इसलिए अगर सरकार ने मतलब कि यहाँ पर जैसे यदि बात की जाए कि जैसे यदि मांग में वृद्धि हो जाएगी तो निश्चित तौर पे जो ज़्यादातर जो निजी कंपनियां हैं तो जो है तो निश्चित तौर पे अपने उत्पाद बढ़ाएंगे, निवेश ज़्यादा करेंगे, तब निवेश भी जनरेट ऑलरेडी हो जाएगा। लेकिन इसीलिए जो है तो यहाँ पास मतलब कि राइटर ने यहाँ पर से कह सकते हैं कि सजेशन या एक प्रकार से विकल्प के तौर पे कहा भी है कि अगर सरकार ने कारपोरेट कर की दर पे कटौती के बजाय व्यक्तिगत आयकर में यदि कटौती की होती तो ज़रूर मतलब कि कुछ इसके सकारात्मक परिणाम होते, है ना। अब कारपोरेट कर में कटौती के समर्थन में तर्क ये दिए गए थे कि उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए कंपनियां जो है तो कीमतों में कटौती कर देंगी, है ना, इसलिए कारपोरेट टैक्स में कटौती कर दिया गया। तो जो यदि इसकी हम तुलना यदि करें व्यक्तिगत आयकर से, यदि हम इसकी बात करें कि उस पर यदि कटौती करते तो उसके क्या फ़ायदे होते। यदि हम व्यक्तिगत आयकर में कटौती कर देते तो बचत जो है तो वो सीधे लोगों के हाथ में मिलती, है ना। जो वो जो टैक्स जो कट जाता तो वो ना कट करके लोगों की जो बचत है तो वो ज़्यादा बढ़ती, तो जो है तो उस उपभोक्ता के पास ही डायरेक्ट तौर पे ये मिलता और फिर जो है तो इस बचत का वो जो अपने ढंग से उसका प्रयोग करते, उसको अपने ढंग से खर्च करते, है ना। ये उनके ऊपर डिपेंड करता, उपभोक्ताओं के ऊपर को उसको किस चीज़ पे खर्च करना चाहेंगे। तो ये जैसे कि कॉर्पोरेट कर कटौती के मामले में तो ये ऐसा ये नहीं फिक्स कहा जा सकता कि कंपनी अपने सामान या सेवाओं की कीमत में कटौती करेंगी या नहीं, उसमें एक प्रकार से तो अस्थिरता सी स्थिति है कॉर्पोरेट कर में। लेकिन यदि व्यक्तिगत कर कटौती की जाती तो निश्चित तौर पे जो उपभोक्ता है तो निश्चित तौर पे यदि उनके पास उनकी आय बढ़ती तो उनके खर्च भी बढ़ते, है ना। चूँकि उपभोक्ता अपने खर्च का निर्णय करने के लिए कंपनियों के अगले कदम पर निर्भर है, इसलिए ये भी देखना होगा कि उपभोक्ता खर्च बढ़ाने के लिए और भी कौन सा विकल्प बेहतर हो सकता है। अब जैसे और भी अन्य उपायों के बारे में यदि बात की जाए कि और भी क्या विकल्प हो सकते हैं, तो इसके विकल्प के तौर पे यदि देखा जाए कि जीएसटी का सरलीकरण। हाँ, एक बात ध्यान देने की जरूरत है यहाँ पास है कि ये जो सजेशन दिए जा रहे हैं तो किस चीज़ के लिए है, डिमांड को जनरेट करने के लिए है, ठीक है। किस प्रकार से डिमांड, एक तो डिमांड को जनरेट करने के लिए उपभोक्ताओं की, दूसरा या तो फिर उद्योगपतियों के निवेश को बढ़ावा देने के लिए। इन दो चीज़ों पे फोकस करने के लिए ये एक प्रकार से ये सजेशन है। तो इसका और भी सजेशन क्या हो सकता है कि या तो जीएसटी की जो जटिल प्रक्रिया है वर्तमान में तो उसको थोड़ा और ज़्यादा सरल कर लिया, सिंप्लीफाई कर दिया जाए, है ना। उस यदि जीएसटी सरलीकरण हो जाएगा तो इससे भी निश्चित तौर पर उपभोक्ता जो उपभोग है उसको प्रोत्साहित करने में ज़्यादा हेल्प मिलेगी। विशेष तौर पे जो छोटे कारोबारी हैं तो उनको भी इससे ज़्यादा हेल्प मिलेगी, है ना। साथ ही ये तो सरकार, एक और सजेशन ये भी दिया जा रहा है कि जो सरकार है तो उसको भी अपने खर्च में ज़्यादा बढ़ाने की, मतलब कि वृद्धि करने की ज़रूरत है। सरकार को अपना खर्च बढ़ाना चाहिए, है ना। यदि हम बात करें 2017 और 18 और साथ ही 2018-19 में यदि कुल सरकारी व्यय की बात की जाए तो जहां 2017-18 में 15% था तो वहीं 2018-19 में ये घट करके 9.3% रहा था, है ना, सरकारी व्यय। तो ये आंकड़ा जो है तो यदि हम इसमें बात करें कि इसी अवधि में जो भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें तो जहां 17-18 में 7.2% की दर से वृद्धि की थी, वहीं 18-19 में 6.8% की दर से भारतीय अर्थव्यवस्था बढ़ी है, है ना। तो यदि हम अप्रैल और जून 19 के बीच की अवधि को देखो तो भारतीय अर्थव्यवस्था में लगभग 5% की वृद्धि हुई, है ना, और निजी उपभोग व्यय में केवल 31% की वृद्धि हुई थी। तो निजी उपभोग व्यय में यदि सॉरी ये 3.1% है तो ये 3.1% की वृद्धि हुई, जबकि जो सरकारी व्यय है उसमें 8.9% की वृद्धि देखने को मिली थी। तो स्पष्ट इससे निश्चित तौर पर ये चीज़ तो स्पष्ट होती है कि जो पिछले वर्षों में जो है तो सरकार का जो व्यय था उसमें ज़्यादा मतलब कि वृद्धि देखने को मिली, है ना। तो सरकारी व्यय से ही जो है तो विकास मतलब कि विकास को गति मिली थी। तो इससे तो ये बात स्पष्ट हो गई कि जो सरकारी खर्च मतलब कि सरकार का जब ज़्यादा व्यय होगा तो उससे जो है तो विकास को बढ़ावा मिलेगा, है ना। और अगर सरकार और ज़्यादा खर्च करती भी है तो उससे कुछ मतलब कि इसके मतलब कुछ चैलेंजेस भी हो सकते हैं कि जैसे कि जो है तो सरकार को और ज़्यादा उधार लेना पड़ेगा, है ना।
और क्योंकि यदि हम बात करें कि यदि उधार तो लेगी, लेकिन जो हमारा कर संग्रह भी जो तो परिणाम जो अपेक्षा के अनुसार अनुकूल नहीं है, चाहे जीएसटी कलेक्शन की बात करें वो भी बहुत ही मतलब कि जितना मतलब कि अनुमान लगाया गया तो उससे बहुत ही कम हो रहा है। तो इस संदर्भ में यदि बात की जाए कि अप्रैल और अगस्त 2019 के बीच जो है सकल कर राजस्व में केवल 4.2% की ही वृद्धि हुई है, है ना। तो सरकार ने जहां बजट में जितने खर्च के लिए प्रावधान किया है तो उसकी पूर्ति के लिए भी जो राजस्व में लगभग 18.3% की वृद्धि ज़्यादा मतलब करनी होगी ना। तो ये ऑलरेडी वैसे भी डेफिसिट की स्थिति ही है। तो अगर सरकार ज़्यादा उधार लेगी तो ब्याज दर भी निश्चित तौर पर बढ़ ही जाएगा, फिर बढ़ाना ही पड़ेगा, है ना। तो यहाँ एक तरीका ये हो सकता है कि जो सरकारी कंपनी है, है ना, तो सरकारी कंपनी और उनकी जो ज़मीन है उनको तीव्रता के साथ एक तो बेचा जाए और साथ ही साथ जो उससे पैसा मिलेगा, है ना, तो उस पैसों को क्या किया जाए कि राष्ट्रीय फंड में उसमें डाला जाए ना। तो लेकिन इसका जो उपयोग है तो इसके लिए भी एक सजेशन कि जो इसका जो मतलब राष्ट्रीय निवेश कोष में डाला जाए इस फंड को, तो इसका जो प्रयोग किया जाएगा तो बुनियादी ढांचे इंफ्रास्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए, उसको डेवलप करने के लिए उस पर किया जाए। लेकिन ये चीज़ें मतलब कि कहा जाता है कि काफ़ी ज़्यादा मतलब कि जटिल भी है, है ना। जितना मतलब कि इसको मूर्त रूप देना, इसको वास्तविकता में बदलना कुछ ज़्यादा मतलब कि एक प्रकार से मुश्किल है, क्योंकि जो सरकारी कंपनी है उनके जल्द विनिवेश का अर्थ है, इसका मतलब यह है कि जो वर्तमान की स्थिति पारंपरिक ढंग से चल रहा है तो इसको पूरी तरह से बदल देना ही है। तो ये थोड़ा सा मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब ये ज़्यादा जटिल और थोड़ा सा चुनौती भरा एक्शन तो होगा, लेकिन निश्चित तौर पे इस दिशा में कुछ किए जाने की ज़रूरत भी है, क्योंकि जो भारतीय अर्थव्यवस्था की मतलब कि गति है तो निश्चित तौर पे इन्हीं इस पे मतलब कि फंसी हुई है, है ना। उसमें मांग में जनरेट इसीलिए नहीं बढ़ रहा है और साथ ही निवेश में भी ज़्यादा कोई खास वृद्धि देखने को नहीं मिल रही। तो चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये अपना आर्टिकल है ग्लेशियरों को पिघलना और ख़तरनाक, है ना। जैसे कि भी देखा कि जो दुनिया के ग्लेशियर जो हैं तो पूरी एक प्रकार से संकट की स्थिति में है, है ना। और यदि वैज्ञानिकों के अनुसार बात की जाए जो जलवायु परिवर्तन जो हो रहा है, क्लाइमेट चेंज, तो उसकी वजह से ही जो तो देखा जाए कि असमय सूखा और बारिश की स्थिति देखी जा सकती है, है ना। साथ ही साथ जो समुद्रों का जल स्तर भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, है ना। तो इससे निश्चित तौर पे जो दुनिया भर के ग्लेशियर हैं तो वो भी तेज़ी से पिघल रहे हैं। तो बीते यदि 60 साल से भी कम समय के दौरान यदि बात की जाए तो समुद्र का जो जल स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, है ना। और यही रफ्तार यदि रही तो कुछ मतलब वैज्ञानिकों का अनुमान है कि लगभग 2100 साल तक सभी जो ग्लेशियर हैं तो पूरी तरह से मतलब समाप्त हो जाएंगे यदि इसी रफ्तार से ग्लेशियर पिघलते रहे तो। और शोधों से यदि भी बात की जाए तो ग्लेशियरों के पिघलने का जो अनुमान है तो इससे मतलब कि और भी मतलब कि उससे भी ज़्यादा स्थिति ख़राब है, है ना, अनुमान से भी ज़्यादा स्थिति ख़राब है। तो इसके लिए मुख्य तौर पे निश्चित तौर पे ग्लोबल वार्मिंग जो है तो एक बहुत ही बड़ा इशू रहा है और उसके महत्व मतलब कि एक प्रकार से डायरेक्ट तौर पे ये जिम्मेदार भी रहा है।
तो यहाँ पर जैसे कि अभी हाल ही की घटना की बात करें तो आइसलैंड की जो घटनाएं मतलब कम होने की भी जो है तो एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा वैश्विक चिंता का भी विषय है, ठीक है। वहीं जो जब बात करके भारत के संदर्भ में यदि बात की जाए तो ये जो आइसलैंड लगभग कि यहाँ पर से भारत से लगभग 7500 किलोमीटर दूर आइसलैंड में यदि 30 किलोमीटर लंबा और 5 मंजिला ये ऊंचा ओके ग्लेशियर जो वहाँ पर पिघला था, तो जो आज है तो उसका आकार लगभग 1 किलोमीटर के दायरे पे सिमट के रह गया है, है ना, इतना छोटा हो गया है। तो वहाँ पास ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कि कह सकते हैं कि चिंता का वैश्विक संकट का ही एक प्रकार से संकेत इसको माना जा सकता है, है ना। इसी तरह से यदि बर्फ ग्लेशियर पिघलते रहे अपने तो यहाँ पर यदि राइफ यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर साइमन हाउ भी कहते हैं कि यदि इसी प्रकार की स्थिति रही तो आने वाले दिनों में तो आइसलैंड के लगभग 400 ग्लेशियर और ज़्यादा और पिघलेंगे। और क्लाइमेट चेंज के यदि वहीं बात की जाए कि डिप्टी प्रोग्राम जो कपिल सुब्रमण्यम है तो उनके अनुसार भी उन्होंने मतलब कहा कि जो समूची दुनिया है उसमें बीते 30 सालों में दोगुनी रफ्तार से बर्फ़ पिघल रही है। तो उसी के परिणाम आज देखने को मिल रहे हैं कि कहीं ज़्यादा मतलब कि बहुत ज़रूरत से ज़्यादा वर्षा हो रही है तो कहीं सूखे की स्थिति हो रही है। तो ये जो है तो भीषण तबाही की समस्याएं जो देखने को आज मिल रही हैं, तो ये ग्लोबल वार्मिंग की एक प्रकार से परिणाम देखने को मिल रहे हैं, है ना। और यदि इसी तरह की स्थिति बनी रही तो जो आइसलैंड है तो वह ग्लेशियरों का स्मारक बन जाएगा, है ना। यहाँ पर यदि बात की जाए भारत के संदर्भ में तो जो भारतीय ग्लेशियर भी एक प्रकार से खतरे की स्थिति में है, है ना। यहाँ पास भी तापमान इसी तरह धीरे धीरे बढ़ता रहा तो हिमालय के भी लगभग 1/3 ग्लेशियर जो है तो वो भी पिघलने की स्थिति पे आ जाएंगे, है ना। तो इससे जो है तो पहाड़ी और मैदानी यदि इनके हम परिणाम की बात करें कि इससे और ज़्यादा क्या दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे, तो निश्चित तौर पे जैसे ग्लेशियर वगैरह है तो उससे जो है तो पहाड़ी और मैदानी इलाके हैं तो उसके लगभग 30 करोड़ लोग दुष्प्रभावित होंगे, है ना। साथ ही साथ जो तो पीने के पानी की भी बहुत ही ज़्यादा समस्या देखने को मिलेगी। यदि हम बात करें कि अभी मतलब कि पिछले भी आर्टिकल पे हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो वार्निंग टू ह्यूमैनिटी है सेकंड जो नोटिस बायोसाइंस जनरल लेख था, तो उसके अकॉर्डिंग जो उसमें मतलब कि ये भी क्या था कि जैसे जो ये इसी तरह की मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग की समस्या इसी तरह बढ़ती रही तो जो ताज़े पानी में जो है तो उसका लगभग ताज़े पानी में तो 26% की उसमें गिरावट भी आई है, है ना, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। और साथ ही साथ जो है तो यदि इसी तरह की स्थिति बनी रही तो जो है जलवायु संकट से सबसे ज़्यादा तो पहली बात तो गरीब देश प्रभावित होंगे, और वहीं 2030 तक जो है तो विकासशील देशों की जो जीडीपी है उसमें भी लगभग लगभग 11% कमी आ जाएगी। ये ग्लोबल वार्मिंग का इतना ज़्यादा मतलब कि इफेक्ट होगा। साथ ही साथ जैसे कि इससे जो क्लाइमेट चेंज वगैरह है तो इससे जो है तो वैश्विक जीडीपी में भी लगभग लगभग 1.6% 0.6% वैश्विक GDP कम हो जाएगी ना। तो ये भी एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा मतलब कि चिंता का ही विषय है ना। तो जैसे कि ग्लेशियर जो है तो यदि हम इनकी बात की जाए कि ग्लेशियर जो है तो जल आपूर्ति के सबसे बड़े सेविंग अकाउंट के रूप में ही काम करते हैं। साथ ही साथ यदि ग्लेशियर हैं तो ये नदियों को एक प्रकार से सदा नीरा बनाने रखने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है ना। तो ग्लेशियर पिघलने से तो ऊंची पहाड़ियों में जैसे कृत्रिम झीलें वगैरह हैं तो उनका भी निर्माण होता है। तो इनके टूटने से तो निश्चित रूप से बाढ़ जैसी भयावह समस्या देखने को मिलेगी। वहीं जो ढलान में बसी जो आबादी है वो उसमें भी एक प्रकार से खतरे के ही मतलब कि आशंका ज़्यादा बढ़ जाएगी, है ना। तो ग्लेशियर्स जो निकलने वाली नदी हैं तो उन पर तो ज़्यादातर जैसे भारत, चीन और नेपाल, भूटान की लगभग 80 करोड़ आबादी उन्हीं पर निर्भर है। तो इन नदियों से जैसे सिंचाई, पेयजल, बिजली उत्पादन किया जाता है। तो ये भी ग्लेशियर पिघल जाने के बाद तो एक प्रकार से पूरे संसाधन ही नष्ट हो जाएंगे, है ना। तो हिमालय के लगभग 650 ग्लेशियरों में से 60 करोड़ टन बर्फ़ जमी हुई है। यदि बात की जाए तो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के बाद इसीलिए इसको तीसरा ध्रुव भी कहा जाता है, है ना, हिमालय को। तो 1975 से 2000 के बीच के लगभग 25 सालों में जो हिमालयी क्षेत्र का तापमान है उसमें भी लगभग लगभग करीब 1 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखने को मिली है, है ना। तो यदि ग्लेशियरों की इसी तरह तीव्रता के साथ मतलब कि पिघलने की दर जो है तो और ज़्यादा बढ़ती रही तो नतीजन जो हिमालय ग्लेशियर जो है तो उसके उसमें भी लगभग 400 जो टन बर्फ़ है तो वो भी एक प्रकार से ज़्यादा पिघल गई है, है ना। तो 1975 से 2000 के बीच यदि ये जो है तो लगभग लगभग 10 इंच घट गए हैं। तो इस तरह जो तो सभी ग्लेशियर के पिघलने की रफ्तार भी लगभग मतलब कि एक जैसी तो नहीं है, लेकिन निश्चित तौर पर ये जो है तो ग्लेशियर जो है तो बहुत तीव्रता के साथ पिघल रहे हैं, है ना। तो इसमें जैसे कम ऊंचाई वाले ग्लेशियर हैं तो ज़्यादा तेज़ी से पिघल रहे हैं। तो कुछ सालाना जैसे कि 5 मीटर की दर से कम हो रहे हैं। तो पिघलने से जो है तो गंगा ब्रह्मपुत्र की नदियों में जो पानी की समस्या भी देखने को मिल सकती है, है ना। और मौसम की रफ्तार में भी बदलाव निश्चित तौर पे देखने को मिलेगा। तो जो जैसे कि ग्लेशियर है, निश्चित तौर पे यदि ग्लोबल वार्मिंग पर अंकुश नहीं लगाया गया तो आने वाले समय में जो है तो हिमालय की जो पर्वत श्रृंखला है तो पूरी तरह से एक प्रकार से बर्फ़ विहीन हो जाएगी, है ना। पूरी जब ग्लेशियर पिघल जाएगी तो निश्चित तौर पे बहुत ही ज़्यादा अन्य समस्याएं देखने को मिलेंगी, है ना। भीषण बाढ़ है, सूखा है, अकाल है, इस टाइप की शंका वो भी सामने आएंगी, है ना। और साथ ही साथ जो है तो जैव विविधता भी पूरी तरह से उस पर बहुत ज़्यादा प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिलेगा। तो इसके लिए हालांकि जैसे कि वाडिया हिमालय भूविज्ञान संस्थान का शोध और संयुक्त राष्ट्र की पर्यावरण रिपोर्ट भी इन चीज़ों की पुष्टि कर चुकी है। तो जाहिर है कि ये तापमान वृद्धि को रोकना तो समय की सबसे बड़ी मांग है कि समूची दुनिया को लगभग इसमें मिलकर के एक प्रकार से एक वैश्विक रणनीति बनाने की ज़रूरत है, तब इसको एक प्रकार से समूचे और बेहतर तरीके से इससे निपटा जा सकता है, है ना। तो बस आज के इस आर्टिकल में दोस्तों इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।